Divorce करके आपने सबसे बड़ी गलती करी है, वो बिल्कुल सही नहीं है। समाज आपको बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेगा, सब आपको बहुत बेकार नज़रों से देखेंगे, आपकी लाइफ बर्बाद हो जाएगी। इस वीडियो में आज हम इसी स्टिग्मा को तोड़ेंगे। तोड़ेंगे क्या, उसको थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अब आज के टाइम पे, आज की जनरेशन में, हमारी जनरेशन पे ये अब स्टिग्मा नहीं है। ये शायद एक सेंसिबल डिसीजन हो सकता है आपके लिए, आपकी फ्यूचर लाइफ के लिए, आपकी Mental health के लिए, आपके Mental well-being के लिए। इसी विषय में आज हम बात करेंगे। Is divorce a good option, a good decision for your mental wellbeing? देखिए, कोई भी डिसीजन गुड या बैड नहीं होता। आप एक चीज़ डिसाइड करते हो और आप उस पर काम करना चालू करते हो। गुड या बैड बाद में सिचुएशंस बताती हैं कि वो क्या निकला, क्या वो गुड डिसीजन था या वो बैड डिसीजन था, ये आपके ऊपर है। Divorce इस केस में क्या गुड है या बैड है, आज क्लियर करते हैं। जब आप ये वीडियो पूरा एंड तक देखोगे, आपके कुछ परसेप्शंस, कुछ स्टिग्मास क्लियर होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन कि इंडिया में Divorce के केसेस राइज क्यों कर रहे हैं? अभी बहुत कम है बट राइज कर रहे हैं। दूसरा, अगर आपको Divorce लेना है तो वो क्या चीज़ें हैं, वो क्या सवाल हैं जो आपको खुद से करने की ज़रूरत है, जो आपको इस डिसीजन को लेने में हेल्प करेगा और इस पूरे प्रोसेस को थोड़ा स्मूथ करेगा। तीसरा, separation phase, वो जो Divorce से पहले का छः महीने का टाइम होता है उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। चौथा और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल, क्या ये डिसीजन आपके Mental well-being के लिए सही है या नहीं? आप इसको इस तरीके से भी पुट कर सकते हैं कि ये आपके मानसिक स्वास्थ्य पे क्या असर डालता है। मालती जी नमस्कार, वेलकम बैक अगेन.
नमस्कार।
आज हम फिर से एक नए टॉपिक के साथ आए हैं, पर आज हम एक स्टिग्मा हटाने के लिए आए हैं। अक्सर देखा गया है या पूरे इंटरनेट पे जब मैं, मेरी टीम, आप, हम सब रिसर्च कर रहे थे तो 90% चीज़ इस टॉपिक को लेके नेगेटिव ही थी कि बिल्कुल ही बेचारा बना देते थे किसी लड़की को, किसी महिला को, किसी इनफैक्ट आदमी को भी बेचारा बना कि ये बुरी चीज़ होती है, वो बुरी चीज़ होती है। बट then कुछ ऐसी चीज़ें भी हमें मिली जो इसका पॉजिटिव फैक्टर भी बताते हैं। आज हम इसी बात पे बात कर रहे हैं। तो मालती जी, मेरा सबसे पहला सवाल था, इंडिया में Divorce के केसेस बढ़ रहे हैं young generation पे, पहले के हिसाब से और अब के हिसाब से क्या अंतर है और ये केसेस राइज क्यों कर रहे हैं?
जैसे यश आप कह रहे हो कि हमारी जनरेशन, जैसे आपकी जनरेशन में ये केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी इतने नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन जो हमारी जनरेशन थी या हमारी जनरेशन से पहले की बात थी, उसमें Divorce का कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं था। ये यहाँ पर महिलाएं छोड़ दी जाती थी, उनको तलाक तो नहीं, छोड़ दी जाती थी, परित्यक्ता जिसे बोलते हैं ना, एक शब्द आता था, वो वो छोड़ देना वो होता था।
हाँ, छोड़ देना।
पुरुष जो है वो छोड़ देता था और अपनी दूसरी शादी कर लेता था।
हम्म। हम्म।
इस तरह के केसेस होते थे बहुत सारे गांव में, अभी भी ये है, लेकिन अभी तो रुके हुए हैं, लेकिन पहले बहुत होते थे इस तरह से।
हम्म। हाँ, आप ये सही कह रहे हो। ये चीज़ अभी गौर करी मैंने कि हिंदू रिलीजन में इंडिया एक पूरी तरीके से अस्सी परसेंट हिंदू डोमिनेटेड कंट्री है।
हाँ।
हिंदू रिलीजन में तलाक शब्द तो है ही नहीं।
हम्म।
तलाक शब्द हिंदू धर्म में नहीं है। तो आप ये सही कह रहे हो कि आपको छोड़ दिया जाता था।
बिल्कुल। हाँ, एक इसी में छोटा सा एक एक हमारे जानने में किस्सा था कि गांव की बात है, तेरह चौदह साल में, सात आठ साल में भी शादी हो, हो जाती थी। तो शादी हो गई, वो घर पे रह गई लड़की। जब वो उसका पति बाहर गया, पढ़ने के लिए गया, फिर उसने अपनी पढ़ाई करी, उसने उसके बाद उसका संबंध यानी कि उसकी दोस्ती अपने ही साथ की एक लड़की से हो गई। तो फिर बाद में उन्होंने उसको शादी, उसके साथ शादी कर ली, फिर उन्होंने आना छोड़ दिया। और वो जो उनकी पहली वाइफ थी वो काफ़ी समय तक घर में रही। फिर उसमें उनके भी जो सास ससुर थे उन्होंने सोचा कि अब जब बेटे ने शादी कर ली तो इसका भी शादी करें, या इसको जहाँ भी उसको जाना है, अपने माँ बापों के पास जाना है। तो अगर उस समय ये लॉ होता या लोग समझते, इतने अवेयर होते, शायद ऐसी चीज़ें ना होती।
ज़्यादा एजुकेशन होती या ज़्यादा उस चीज़ की जानकारी होती।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, हम चलिए दोबारा अपने पहले सवाल पे आते हैं कि ये केसेस बढ़ क्यों रहे हैं।
हम्म। हम्म।
देखिए, आजकल की जो युवा पीढ़ी है वो इंडिपेंडेंट रहना चाहती है, खुश रहना चाहती है, उसके अपने सेटिस्फेक्शन उसको होना चाहिए और अपनी सेल्फ आइडेंटिटी को ज़्यादा महत्व देती है।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है,
मतलब कि इंडिविजुअलिज्म को ज़्यादा।
हाँ, वो पे देती है और वो अपने अपने लाइफ, अपने अपनी जो लाइफ है अपने स्टाइल से जीना चाहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर उसका पार्टनर कहीं पर उसको सहयोग नहीं करता है, उसके साथ नहीं चलता है, चाहे वो शी या ही कोई भी हो, लड़की हो या लड़का हो, नहीं अगर उसके साथ ये इस तरह चलना चाहता है तो कहीं ना कहीं शादी में दिक्कत आती है।
हम्म। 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 हाँ, ये आप सही कह रहे हो कि अगर वो सही बात है कि ज़्यादा इंडिपेंडेंट है, हम ज़्यादा एजुकेटेड हैं, ज़्यादा इंडिपेंडेंट है, ज़्यादा एक्सपोजर है, तो सेल्फ सेटिस्फैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट बन चुका है।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल।
और अगर कोई साथ ना दे, हमारा पार्टनर साथ ना दे, तो फिर कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन पैदा हो जाती है।
हम्म। फिर दूसरा है कि पहले का जो शादियां होती थी, एक सामाजिक बंधन उसको मानते थे, समाज उसको एक मान्यता देता था, वो सामाजिक बंधन।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आजकल की जो शादी है, आजकल के युवा चाहते हैं कि ये एक पार्टनरशिप वाली शादी हो।
हम्म। हाँ जी, ये बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, पार्टनरशिप हो, यानी वो चाहते हैं कि जो भी मैं एक दूसरे से शादी करें तो वो अपना इक्वली कंट्रीब्यूशन दें, इक्वली वो डिसीजन मेकिंग में साथ दें, और जो भी वहाँ पर परिवार के लिए उनको चाहिए वो इक्वली दें।
हम्म। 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 शादी सिर्फ एक मैंडेटरी चीज़ नहीं है। आजकल हम लोग ढूंढते हैं कि हमारा पार्टनर एक पार्टनरशिप की तरह उसे निभाएँ।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा कुछ नहीं है कि एक जेंडर रोल्स डिफाइन होने बंद हो गए, लड़की यही करेगी लड़का यही करेगी, पार्टनरशिप है, हर डिसीजन साथ लें, हर चीज़ साथ लें।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये बात आपने सही बोली।
हाँ, जो तीसरा पॉइंट है कि आजकल की महिलाएं, आजकल की जो अ, महिला या लड़कियां हैं, वो सेल्फ डिपेंड है, यानी कि आर्थिक रूप से वो सक्षम है ज़्यादातर।
हम्म। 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 ये बात ये बात आपने बिल्कुल सही बोली है।
ठीक है, तो वो क्या करती है, उसको ये अ, न, बिल्कुल भी नहीं रहता है कि आगे मुझे परेशानी होगी या कुछ होगा अगर ऐसे।
हाँ, जब आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट होते हो तो फिर आप कॉन्फिडेंट भी होते हो।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो उसमें कि अगर कोई भी अ, आपस में दिक्कत होती है, हस्बैंड वाइफ में दिक्कत होती है, तो वो एक डिसीजन लेती है कि चलिए हम तलाक की तरफ बढ़ें, क्योंकि उसको ये ये सोचने वो सोचती है कि अरे मैं तो मेरे आर्थिक रूप से सक्षम हुई तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी, अगर सेपरेशन भी होता है या तलाक भी होता है तो मैं अपनी ज़िंदगी को स्मूथली।
हम्म। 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 हाँ, सही बात है। हम्म। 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 कर सक पढ़ाई दोनों को इक्वली मिल रही है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हो रही है।
बिल्कुल।
हाँ, थोड़ी बहुत अभी भी दिक्कत है, पर समय के साथ वो और खुलता चला जाएगा।
जी।
थोड़ा कम पे मिलती है, ये बहुत बहुत जगहों पे ये दिक्कतें हैं फ़िलहाल अभी भी, बट मेजॉरिटी में हर बच्ची हर लड़की आज कमा रही है, तो उसे सोचना नहीं पड़ेगा कि यार शादी के बाद मेरा खर्चा कैसे चले।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
आप कमा रहे हो, हिम्मत अगर ना भी कमा रहे हो तो भी आप हिम्मत करके साल डेढ़ साल में अपने आप को इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट कर लोगे।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। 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 चौथी चीज़ ये है कि आजकल का जो युवा पीढ़ी है वो किसी का भी इंटरफेयर पसंद नहीं करते हैं।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
बिल्कुल, वो नहीं चाहते कि हमारी लाइफ में अ, कोई भी इंटरफेयर करे।
हम्म। हम्म।
तो अधिकतर क्या होता है कि जो इन इनके जो हस्बैंड वाइफ के इन लॉज होते हैं, अगर वो छोटी छोटी बात पे इंटरफेयर करना शुरू कर दें तो वहाँ पर दिक्कत आनी शुरू होती है।
इन लॉज होते हैं। हम्म। हम्म। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है कि पता चला लड़की के घर वालों ने छोटी बात पे इंटरफेयर किया, लड़के के उसमें क्या है, क्योंकि कोई भी लड़की या कोई भी लड़का नहीं चाहता है कि वो उनके लाइफ में कोई इंटरफेयर करे।
हम्म। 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 इंटरफेयर करे, उन उनके डिसीजंस को स्वे करने की कोशिश करे।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अब जैसे आपने पहले पॉइंट्स बोले, एक तो इंडिविजुअलिज्म पे बोला आपने, बोला पार्टनरशिप पे, ये तभी पॉसिबल है जब वो शादी में दो ही लोग हो।
हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
तीसरे चौथे पांचवे छठे इधर उधर से आकर के अगर अपनी सलाह थोपने लगेंगे तो फिर प्रॉब्लम आएगी, आपस में खिटपिट होगी, कॉन्फ्लिक्ट में जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
भाई देखो, एक लड़की आती उसकी अ, कुछ उसकी आइडेंटिटी अलग होती है, एक लड़के जिसके साथ की शादी उसकी आइडेंटिटी अलग होती है, उसके कस्टम अगर देखा जाए अ, कि जीने का तरीका, लेकिन उसको वैसे ही अपनाएं, है ना, उसे ऐसे ही अपनाएं।
सही बात है। हम्म। रहने का जीने का तरीका। हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकते है वो अपने को धीरे धीरे कुछ चेंज कर ले या चेंज लड़का चेंज कर ले, लेकिन आप बहुत ज़्यादा अगर हम उनके बीच में घुसने की कोशिश करेंगे, नहीं ऐसा करो वैसा करो, तो तो आपस में टेंशन होती ही होती है।
हम्म। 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 तो देखिए ये चीज़ तो होती है, आप बेटी ही ला रहे हो।
बिल्कुल।
अगर आप उसको बहू की तरह देखोगे तो फिर एक्सपेक्टेशन बहू की जैसी होगी। अब बहू से क्या होता है कि ऑब्लिगेशंस हो जाती है।
बिल्कुल। हम्म।
पर अगर बेटी है, अगर आप बेटी ला रहे हो तो फिर एज इन लॉज आप भी उसी नज़रिए से देखोगे, आप अपनी बेटी में तो डिफरेंस नहीं करोगे ना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
अब तो दूसरी बेटी पे क्यों करोगे?
हाँ।
वही सेम चीज़ लड़के का अपने इन लॉ के है कि आप भी तो अपने बेटे में कोई डिफरेंस नहीं करोगे ना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। फिर एक पॉइंट ये है कि अगर शहरों में आप रह रहे हो तो शहरों में इतनी टेंशन होती है, अब वर्कलोड ज़्यादा होता है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है, दोनों लोग काम करते हैं, उनको आपस में मिलने का भी बहुत कम समय मिल पाता है कि आप पता नहीं लेट नाइट आए कुछ आए, तो यह है कि टाइमिंग भी उनकी बहुत कम होती है।
हम्म। हाँ बहुत बहुत हम्म। हम्म। सही बात है। हम्म। हम्म।
उसमें क्या होता है कि दिक्कतें भी आ सकती हैं।
हाँ नहीं आप सही कह रहे हो अर्बनाइ हाँ आप सही कह रहे हो अर्बनाइजेशन का एक सबसे अर्बन लिविंग का इनफैक्ट एक सबसे नेगेटिव पॉइंट ये है कि स्ट्रेस लेवल बहुत हाई होता है।
प्रायोरिटी है ना कि आप जब मिलोगे नहीं तो बिल्कुल। बहुत ज़्यादा
तो आप ऑटोमेटिकली अपने पार्टनर के साथ टाइम कम स्पेंड करते हो।
बिल्कुल।
इवेंचुअली वो इतना ज़्यादा डिस्टेंस पैदा करने लगेगा कि आप फिर कम्युनिकेट ही नहीं कर पाओगे।
हम्म हम्म।
नहीं आप सही कह रहे हो ये बात है।
बिल्कुल। हाँ, जैसे यश आप कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं, एक पॉइंट ये भी है कि कम्युनिकेशन गैप बहुत ज़्यादा है कि आप एक दूसरे से ठीक से बात नहीं करते हैं।
हम्म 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 हम्म
अगर कोई भी आपको दिक्कत आ रही है तो आप उस चीज़ पे अच्छी तरह बात करो, अच्छी तरह आप अच्छी तरह का मतलब ये है कि आप चीज़ों को समझाओ कि कहाँ पे दिक्कत आ रही है।
हम्म हम्म हम्म। एटलीस्ट एटलीस्ट पेश करो बात को। हम्म।
हाँ, तो आप ठीक से आपका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा नहीं हो पाता, जिसकी वजह से क्या होता है कि कुछ कुछ दिक्कतें आनी शुरू होती हैं।
हम्म। फिर इवेंचुअली क्या होता है कि देखो पति पत्नी में एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है कि बिना बोले चीज़ें समझना।
हम्म।
ये बहुत नेसेसरी होता है। आप मान लो आप कहीं बैठे हो, अगर आपके बीच में अच्छा कम्युनिकेशन नहीं है तो आप वो जो एक सीक्रेटिव टॉक्स होती है ना, इशारों में बातें, वो नहीं हो पाती क्योंकि फिर आपको डिस्टेंस आता है, आप समझ ही नहीं पाते हो कि अगला इंसान चाह क्या रहा है।
हम्म। हम्म हम्म।
और जो बहुत ज़रूरी चीज़ है, हर चीज़ बोल के नहीं समझाई जाती।
बिल्कुल। फिर है कि एक पॉइंट ये भी है कि दूसरों की जो भिन्न भिन्न आदतें होती हैं, भिन्न भिन्न आपके रहने के तरीके अलग होते हैं, अलग ना लाइफ लाइफ जिसको गोल कहते हैं, किसी का गोल कुछ होता है, किसी का गोल कुछ होता है, उसमें भी अगर आप मैच नहीं करते हो आपस में तो वहाँ पर भी दिक्कत आती है।
हाँ। हाँ। लाइफ गोल्स अलग अलग हाँ। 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 हम्म हम्म। आपने शादी का डिसीजन लिया, उस समय शायद अलाइन कर रहे हो आपके लाइफ गोल्स, या वो एक मिसकंसेप्शन हो कि शायद अलाइन कर रहे हैं, बट जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हो जीवन में, आप दोनों काम, जैसे आपने बताया दोनों काम काजी हैं, आप बढ़ते जाते हो जीवन में तो लाइफ गोल्स अलग अलग होने की संभावना रहती है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल हम्म। जी।
इसमें आपको बैलेंस बनाना पड़ता है।
बना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, अगर बैलेंस नहीं बनता है तो इवेंचुअली आप एकदम अलग अलग डायरेक्शन में जाते हो।
अलग अलग दिशाओं पे चले जाते हैं। अपनी कैरियर, अपना लक्ष्य वो पहले देखता है कि अगर अपॉर्चुनिटी, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी उसको मिल रही तो वो उस तरह बढ़ जाता है।
हम्म हम्म। हाँ सही बात है। हम्म हम्म
तो उसमें क्या होता है कि गैप आने तो शुरू होते हैं, एक पता चला किसी को अपॉर्चुनिटी मिली वो दूसरी जगह चला गया, एक को अपॉर्चुनिटी मिली दूसरी जगह चला गया, तो उसमें डिस्टेंस बढ़ जाता है।
हम्म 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 हम्म
डिस्टेंस बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं दिक्कत आती है।
यार अगर आप अलग अलग रहने लग जाओगे तो शादी का क्या मतलब है?
आप हाँ, तो शादी का क्या मतलब? बिल
आपको अगर अलग ही रहना है तो यार ये तो है, पर इसमें ये बात भी होती है कि आपको ना बैलेंस करना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
ये हमारी जनरेशन की बात हो रही है, ये बात आप सही कह रहे हो, हम लोग करियर ओरिएंटेड हैं, क्योंकि शौक बहुत बढ़ चुके हैं हमारे, बहुत चीज़ें करना चाहते हैं जीवन में जिसके लिए पैसा लगता है।
हाँ, जी। हाँ। हाँ, बिल्कुल।
आप शादी करते हो, देखिए अब शादियां भी थोड़ी डिलेड हो रही हैं, अट्ठाईस सत्ताईस के बाद ही हो रही है, मतलब क्योंकि ठीक है सबके करियर गोल्स हैं, सब अपने पढ़ाई करिए तो करियर भी चाहते हैं, होते होते सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस पहुंच जाता है।
बिल्कुल। हुँ। हाँ, तो हुँ। हुँ। हुँ।
बहुत कम है कि अब चौबीस पच्चीस तेईस अट्ठारह, बहुत कम है कि इतने एज में हो रही है, लेट हो रही है मैरिजेस इंडिया में।
बिल्कुल। हुँ। हुँ।
अब क्या होता है कि आपने करी शादी करी सब करा, उस समय वो डिसीजन सही है।
हुँ। बिल्कुल।
धीरे धीरे जब आप बड़े होने लग जाते हो तो आप ग्रो करते हो और मैच्योर करते हो, आप शायद और जगह रास्ता देखने लग जाते हो और जगह आपको ज़्यादा सेंसिबल लगती है।
हुँ। बिल्कुल।
आपका क्या पता वो करियर ज़्यादा सही लग रहा है या आपकी लाइफ के लिए वो ग्रोथ ज़्यादा सही लग रही है, तो आप धीरे धीरे उस डायरेक्शन में बढ़ते हो।
हुँ। हुँ। हुँ, डर
अब इसमें फिर वही बात आती है, अगर बैलेंस नहीं बनता है, क्योंकि इंसान ग्रो और मैच्योर करता रहता है आखिरी समय तक, जब तक वो अपने कब्र पे नहीं बैठा होता तब तक वो ग्रो करता रहता है और मैच्योर करता रहता है।
नहीं ब बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, बिल्कुल।
तो ये भी एक फैक्टर बनता है कि दोनों के बीच की फिर चीज़ें दूरी होने लग जाती है, चीज़ें दूर होने लग जाती है।
दूरी थोड़ा। हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपस में खटास हो, आपस में दिक्कतें हों, आप फिर भी उस इंसान के लिए केयर करते हो, सब करते हो, बट अब आप अपनी लाइफ से कुछ और चाह रहे हो, आप उतने अलग डायरेक्शन में मैच्योर कर गए हो।
हुँ। हुँ। जी।
हम्म।
नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते कि आप ज़्यादा उम्मीद लगा ले रखते हो अपने पार्टनर से। जब आपने शादी करी, लड़की घर में आई, अब वो उसी उम्मीद से आई कि जैसे हम लोग पहले रहते थे वैसे ही रहें।
वैसे
कुछ चीज़ें बदल जाती हैं, है ना?
बहुत चीज़ें बदलती हैं। ये अनरियल एक्सपेक्टेशन का एक, एक ये पॉइंट अनरियल एक्सपेक्टेशन पे है कि शादी से पहले तो हर चीज़ गुलाब था, सडनली उसके डंडी में कांटे कहाँ से आने लगे।
तो हाँ, एक हाँ। जी, जी। हाँ। हाँ, तो फिर ये होता है वहाँ पर थोड़ा-सा तनाव आना शुरू होता है।
हाँ। फिर माधुरी जी इसमें एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा, सेक्सुअल इनकम्पैटिबिलिटी एक बहुत बड़ा कारण है।
बिल्कुल। अरे! ये तो बहुत बड़ा कारण है, बिल्कुल।
देखिए इसमें बात करनी नेसेसरी भी है, आगे किसी हम टॉपिक में पूरी वीडियो इस पर बनाएंगे।
बिल्कुल। हाँ, हाँ।
ये सेक्सुअल इनकम्पैटिबिलिटी आजकल क्या है कि सब लोग वोकल हैं, बोलते हैं उनको क्या चाहिए।
हुँ। हुँ।
ह्यूमन हमेशा से थी, पहले बात नहीं होती थी, अब खुले मुंह से खुले दिमाग से बात होती है, बेहिचक बात होती है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जब कंपैटिबल नहीं होते आप सेक्सुअली, क्योंकि हर बॉडी की नीड होती है, बायोलॉजिकल नीड है वो, साइंस है वो।
हुँ, बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
अगर आपकी वो नीड फुलफिल नहीं होती है तो आप डिस्टेंस करने लग जाते हो, क्योंकि सेक्स या सेक्स रिलेटेड एक्टिविटीज़ सिर्फ एक मैंडेटरी प्रोसेस नहीं है, वो एक स्ट्रेस रिलीवर भी है और बहुत चीज़ें उसमें चीज़ आती है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ। हाँ, यश ये बात तो सही है कि जो सेक्स दोनों के लिए, हस्बैंड वाइफ के लिए बहुत ज़रूरी भी है और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ, ये गलत बात नहीं है कि अगर आप कंपैटिबल नहीं हो पा रहे हो तो अलग रास्ते पकड़ लो, इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, ये बिल्कुल ठीक बात है और इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है।
हाँ। बिल्कुल है। हाँ।
एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स इसी रीज़न से होते हैं कि आप कहीं और फिर वो खुशी ढूंढने लग जाते हो।
हाँ।
इससे बेहतर है बात करो, नहीं रिजॉल्व हो पा रही है तो अलग रास्ता पकड़ो।
बिल्कुल। यश, मैं अपनी जनरेशन वालों से बात कर रही हूँ कि जैसे समय बदल रहा है, बच्चे पढ़े लिखे हैं, बच्चे आगे बढ़ रहे हैं, उनकी सोच अलग है, तो हमें भी उनकी सोच से अपने को मैच करना पड़ेगा ताकि हम लोग पीछे ना हटें, पीछे ना हो जाएं, बच्चे आगे निकल जाएं। तो इसलिए हमें उनकी सोच के अनुसार हमें भी अपने को बदलना होगा।
नहीं, आपने सही बोला, समय के साथ तो बदलना पड़ेगा क्योंकि समय एक दिशा में जाता है, वो वापस नहीं मुड़ता और अब समय बदलता चला जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
मालती जी, ये तो हमने बात करी कि इंडिया में divorce के केसेस बढ़ क्यों रहे हैं। आपने बहुत सटीक रूप से आठ एक पॉइंट बताए हैं, वो बिल्कुल सही बताए हैं।
हम्म। हम्म।
इन पॉइंट्स को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, आप जाके पढ़ भी सकते हो।
हम्म। हम्म।
अब बात करते हैं कि मान लीजिए कि divorce का डिसीजन किसी को लेना है या फिर कोई ले चुका है, या कभी कभार ऐसा होता है कि आपने डिसीजन तो ले लिया है बट then उसको आप फिर रिग्रेट करने लग जाते हो या ज़्यादा इमोशनल टोल हो जाता है।
हम्म। हम्म।
इस चीज़ से बचने के लिए क्या करा जाए कि अगर आप ले रहे हो डिसीजन तो वो बिल्कुल सटीक हो आपके लिए।
हम्म। हाँ यश, ये बहुत अच्छा प्रश्न है क्योंकि कभी भी आप तलाक जब आप लेना चाहते हो या ले रहे होते हो तो बहुत सारी दुविधा तो दिमाग में होती है कि जैसे कि पहला तो यह है कि जो हम क्या हम तलाक ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं, ये ठीक है या नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
ठीक है, मतलब दोनों केस में ये गलत है।
हाँ, ये तो है ही कि सही है या गलत है, वो खुद से सवाल उठता है।
फिर दूसरा है कि मैं तो तलाक नहीं लेना चाह रहा हूँ चाह रहा हूँ या चाह रही हूँ, लेकिन मेरा साथी लेना चाह रहा है है ना।
हाँ। हाँ।
तीसरा है कि क्या हम लोग तलाक इसलिए ले रहे हैं कि हमारी शादी नहीं बच पा रही है या शादी में दिक्कतें आ रही हैं।
हाँ, ये तीन सवाल तो बेसिक तीन सवाल है।
तो ये कुछ कुछ बिल्कुल बिल्कुल। तो ये तीन सवाल तो दिमाग में एक दुविधा पैदा करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म,
अगर आप फिर भी तलाक लेना चाह रहे हैं तो आपको अपने में कुछ मंथन करना पड़ेगा अपने आप में, तो इसमें कुछ कुछ सवालों का आपको जवाब खुद ही देना होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे होता है, क्या अभी भी आप अपने पार्टनर से इमोशनली अटैच हैं?
हम्म। हम्म।
अगर ऐसा है, इमोशनली अटैच है लेकिन किसी कारणवश कोई भी आपके अंदर जो भी आपकी झगड़े होते हैं या कोई इशू है जिसकी वजह से आपको आप थोड़ा सा एक दूसरे से अलग हो गए हैं और इसलिए आप तलाक की बात कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है आप तलाक मत लीजिए, अपने रिश्ते को आप देखिए।
हम्म। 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 हम्म।
आपको मंथन करने की ज़रूरत है, क्या आप वास्तव में शादीशुदा हैं?
अगर आप शादीशुदा हैं तो शादीशुदा में हम की भावना होनी चाहिए, ठीक है।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
कोई भी अगर शादी होती तो जब हस्बैंड वाइफ होते तो हम की भावना, अगर हमने ये करा, हम यहाँ जा रहे हैं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म। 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 हाँ, ये एक यूनिट होती है ना, मतलब दोनों तो एक यूनिट बन जाते हैं शादी के बाद ना, सही कह रहे हो आप।
लेकिन अगर मैं की भावना होगी, मैंने ऐसा किया, मैंने ऐसा किया, मैं ये कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं पर दिक्कत आएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरा सवाल ये है कि आप धमकी देते हो कि मैं तलाक दे रहा हूँ या तलाक दे रही हूँ, तो उससे क्या होता है कि बार बार अगर ऐसा करेंगे ना तो आपस में भी दिक्कतें आती हैं, आपस में और टेंशन बढ़ते हैं, एक दूरियाँ आती हैं, तो वो भी एक आपको समझना होगा।
हम्म। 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 हाँ, ये बात सही है, ये अक्सर होता है ये कि आप धमकी देने लग जाते हो, मैं तलाक दे दूंगी या तलाक दे दूंगा।
हाँ। हाँ। हाँ, चाहे आप देना नहीं चाहते हैं।
अब चाहे आप देना, अब बार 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 आप बोलोगे, अब जैसे हमारे पहले सेगमेंट के पॉइंट्स थे, दिमाग तो खराब हो जाएगा किसी ना किसी किसी टाइम पे, और फिर वो उसी डायरेक्शन में चाहिए।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये सवाल, हाँ जी सही कह रहे हो आप।
फिर अब इसी में चौथा सवाल ये होता है कि आप जब तलाक ले रहे हो, आप का ऐसा तो नहीं कि भावात्मक यानी कि इमोशनल होके ले रहे हो या सचमुच में लेना चाह रहे हो?
हम्म। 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 हाँ, ये इस पे तो मैं आप मैं भी एक चीज़ कंट्रीब्यूट करना चाहूँगा।
हम्म।
तलाक का डिसीजन इमोशनल डिसीजन नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
इमोशनल चीज़ है वो, बट इमोशनल डिसीजन नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
उसको बहुत मैच्योर होना पड़ेगा, प्रैक्टिकल होना पड़ेगा।
बिल्कुल। पांचवा क्वेश्चन जो आप पूछोगे, तलाक क्या आप सचमुच लेना चाह रहे हैं, आपका उद्देश्य तलाक लेना है या कोई और उद्देश्य है?
हम्म।
ये भी होता है ना कि एक उद्देश्य होता है, जैसे है कि जैसे आप चाह रहे हैं कि हम तलाक मतलब तलाक लेके अपने पार्टनर को दिखाना चाह रहे हैं, अपने पार्टनर को सुधारना चाह रहे हैं।
जैसे जैसे मतलब कुछ और उद्देश्य है? हम्म।
ये होता है कि हाँ ना, कि आपने तलाक लेके अपने पार्टनर को एक सुधारने की बात कर रहे हैं,
हाँ, ये हाँ। हाँ, मतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि क्या ये डिसीजन से आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि सामने वाला आपका पार्टनर बदलेगा?
बदलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है।
हाँ। हाँ, ये तो बहुत ही गलत मोटिव है।
तलाक के बाद तो आपका वो एक तलाक है, तलाक के बाद कि आपकी शादी खत्म हो जाती है, दोनों को एक मौका मिल जाता है अलग अलग डायरेक्शन में अपनी अपनी चीज़ों।
हम्म। हाँ, आप भाई divorce तो अल्टीमेट चीज़ है जो एंड कर रही है।
बिल्कुल।
आप divorce लेके ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकती सुधरेगा या सुधरेगी और फिर वापस हो जाएंगे, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ।
बस गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है divorce, वो एक बार ही हो गया तो हो गया।
इसमें यश एक छठा जो एक क्वेश्चन आता है अपने से, वो क्या आपने जो आपके आंतरिक मतलब आपके अंदर जो द्वंद्व चलता रहता है कि जो तलाक के प्रति दोष होता है, है ना, आपको घृणा से होती है, आप सोचते हैं कि ये मैं कर रहा हूँ अच्छा कर रहा हूँ या बुरा, जो वो सब चलती रहती है ना दिमाग में।
हम्म। हाँ, अंदर से मे बी वो चीज़ इमोशनल जो चीज़ें चलती हैं।
हाँ। हाँ, कई चीज़ें चलती हैं कि ये मैं ठीक कर रहा कर रही हूँ या कर रहा हूँ या इसके परिणाम क्या होंगे, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन चीज़ों को आप बैलेंस करके, उन चीज़ों को ख़त्म करके तभी आप तलाक की तरफ बढ़िए।
हाँ।
अगर उस चीज़ों को आप ख़त्म नहीं करोगे जो आपके अंदर एक पूरा ही एक द्वंद्व चल रहा होता है, अगर उसको आप ख़त्म नहीं करोगे तो आप तलाक नहीं ले सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो आप उनको ख़त्म करके तब तलाक की प्रक्रिया को आगे बढ़ो।
हम्म, नहीं सही बात कह रहे हो। अगर आप इमोशनली स्टेबल नहीं होगे तो आप मेच्योर डिसीजन नहीं ले पाओगे। तो पहले अपने अंदर इमोशनल जो चीज़ें चल रही हैं उनको सॉर्ट आउट करना ज़रूरी है, फिर आपको उस तरफ बढ़ना ज़रूरी है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ।
अगर वो ख़त्म नहीं कर पा रहे हो तो मत लो, वो डिसीजन रैशनल डिसीजन नहीं होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक सातवां प्रश्न है जो आप अपने से पूछिए कि तलाक के बाद जो चेंजेस आएंगे आपकी लाइफ में, चाहे आपकी वो सोशल लाइफ हो, चाहे आर्थिक लाइफ हो, कुछ भी जो आपकी चेंजेस आएंगे उसके लिए आप तलाक मतलब आपने अपने को तैयार कर लिया है।
हम्म। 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 हाँ, ये आप सही कह रहे हो। जैसी जैसी तलाक होता है, जैसी divorce हो जाता है, तो उसके बाद सारी चीज़ें बदलती हैं।
बिल्कुल।
अभी तक आप एक यूनिट हो, इसके बाद अब आप इंडिविजुअल हो जाओगे दोबारा से।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो आपका लाइफस्टाइल, आपके रहने सहने का तरीका, वो एक साथ रहने की आदत वो बदलेंगी।
बदल जाती है।
आपकी फाइनेंशियली भी चीज़ें बदलेंगी, क्योंकि अभी दो लोग हैं जो बैलेंस कर रहे हैं, फिर आप अकेले हो गए।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
तो जहाँ पर आप पाँच दस हज़ार की चीज़ आराम से ले लेते हैं, अब आपको सोचना भी पड़ सकता है कि क्या मैं वो अफोर्ड कर सकती हूँ या कर सकता हूँ।
जिसमें ये भी है यश कि चलिए आप अगर आर्थिक रूप से आप इंडिपेंडेंट नहीं हो, अगर इंडिपेंडेंट नहीं है तो फिर वो कहीं ना कहीं जब आगे आप आपने तलाक ले लिया तो फिर फैमिली कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट करती है, तो वो भी एक आपको देखना पड़ेगा कि वो कैसे मैं अपने को फैमिली से अलग रख के कैसे अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाएं।
हम्म। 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 हाँ, क्योंकि शादी के बाद एक परसेप्शन हो जाता है कि बड़े हो गए, इंडिपेंडेंट हो गए।
तो बिल, बिल्कुल।
यही है इंडिया में सोसाइटी में यही देखा जाता है कि अब तो शादी हो गई, अब तो अलग यूनिट हो चुके हैं।
हम्म, बिल्कुल, जी।
तो जब आप वापस, अगर आप खुद कमाते नहीं हो, हैं, फाइनेंशियली डिपेंडेंट हो, और अगर आप divorce ले रहे हो, तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि कब तक आप अपने घर वालों के पैसों पे फिर से चल पाओगे, आपको इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा।
हम्म। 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 फिर बिल्कुल चल पाओगे, होना पड़ेगा।
तो इन सब चीज़ों के क्या आप तैयार हो या नहीं, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है इनफैक्ट इन सारे सवालों में से कि आप तैयार हो उस चीज़ के लिए।
हाँ। जी, जी। हाँ, यश अपनी जनरेशन वालों को हम ये कहेंगे कि कोई भी लड़की तलाक लेती तो किसी ना किसी कारण से लेती होगी। जब वो अपने माँ बाप के पास वापस आती है, हो सकता है वो फाइनेंशियली साउंड ना हो, तो एज ए परिवार, चाहे उसके भाई बहन, उसके माँ बाप जो भी हैं, तो उसको एक मौका देंगे उसको एक सेटल होने के लिए, ताकि वो अपनी लाइफ को आगे जब तक वो कुछ करने ना लगे तो उसकी लाइफ को स्मूथ करने में उसकी सहायता करेंगे।
मालती जी, अब हम अपनी तीसरी चीज़ पे आते हैं, सेपरेशन पे।
हम्म।
Separation process, separation phase, by law भी आपको छः महीने का टाइम मिलता है, वो भी रिकन्सिलिएशन के लिए होता है।
hmm.
कुछ सोच समझ करके वो प्रोसेस रखा होगा, वो छः महीने का टाइम रखा होगा।
हम्म। हम्म।
इस सेपरेशन फेज का इम्पोर्टेंस क्या है?
ये जो छः महीने का एक टाइम दिया गया होता है वो एक महिला के लिए एक बफर जोन होता है।
हम्म। हम्म।
उसमें वो अपने शांत दिमाग से सोच सकती, जो झगड़े वाले माहौल से वो निकल के आई है उससे वो वहाँ पर शांति से सोचेगी अपने बारे में, अपने पार्टनर के बारे में, या उस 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 वारदात के बारे में जो वो उनके साथ हो रही होती, तो एक ठंडे दिमाग से सोचते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ठीक है।
हाँ सही बात है, वो आपको मौका मिल जाता है ठंडे दिमाग से सोचने का, ठंडा होने का, दोनों को।
हम्म। यश, दूसरा पॉइंट ये है कम्युनिकेशन गैप।
हम्म।
जब आप अलग रहोगे तो अब आप जिस माहौल में रहते हैं तो एक दूसरे की बात सुनते नहीं हो।
हम्म। हम्म।
आपने एक बात कही, फिर उस बात को गलत मतलब लगाया, दूसरे ने वो कही, तो इस तरह से लड़ाई झगड़ा होता है।
हम्म।
जब आप अलग रहते हो, अलग आपका जो एक, एक माहौल रहेगा उसमें आप आसानी से सोच सकते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप, आपका जो संवाद है अपने पार्टनर के प्रति, आप आराम से बात कर सकते हो दूरी बढ़ा के, तो वो भी सोचेगा, वो भी सोचेगा जो उनका पार्टनर है उसको भी एक मौका मिलेगा सोचने का।
हम्म। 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 नहीं, ये सही बात है, ये सही बात है। हम्म।
तो जो संवाद आपके बीच काफ़ी लड़ाई झगड़े का होता था वो काफ़ी बैलेंस होगा।
कब कमी गैप आ जाता है। हम्म। हम्म।
फिर आप अपने बच्चों के बारे में, आपके फाइनेंस के बारे में, कई चीज़ों के बारे में आप चर्चा कर सकते हो।
हम्म। हाँ सही कह रहे हो, जब आप झगड़ते ही रहोगे तो कम्युनिकेशन, वो उसे कम्युनिकेशन नहीं कहेंगे, वो तो बस भिड़ना कहते हैं।
बिल्कुल। फिर इसमें जो तीसरा पॉइंट है कि आप जब आप एक अलगाव में रहते हो, एक सेपरेशन में रहते हो, तो आपको खुद को अपने को पहचानने का मौका मिलता है, अपने पार्टनर के ऊपर सोचने का मौका मिलता है कि क्या हुआ, मतलब आपकी इच्छाओं के बारे में, बहुत चीज़ें के बारे में आपको एक सोचने का मौका मिलता है, एक आपका नज़रिया चेंज होता है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये भी होता है उस उसमें कि आप ये सोचेंगी कि जो स्टेप हम लोग लेने जा रहे हैं वो उस रिश्ते में हमें दोबारा रहना है या नहीं रहना है।
हम्म। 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 हम्म।
तो कई चीज़ें आप उसमें शांति से सौंपते हैं।
हम्म। हाँ ये ये बात सही है कि आप अपने आप को वापस पहचानने का आपको टाइम मिल जाता है। आप अपने आप को देख सकते हो, वापस पहचान सकते हो, उसी हिसाब से फिर आप ले सकते हो कि क्या ये चीज़ें मेंड हो सकती हैं या ये मेंड नहीं हो सकती और हमें ये स्टेप लेना ही लेना है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हम्म। फिर जो चौथा पॉइंट यश, इसमें है कि आपके ये देखना है कि क्या आपने जल्दीबाजी में तो कोई डिसीजन नहीं लिया है।
हम्म।
जल्दीबाजी में लिया गया डिसीजन कभी गलत भी हो सकता है।
हम्म।
फिर ता, ताकि आप अगर आपने डिसीजन ले लिया तो आपको पछताना भी पड़ सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये ज़रूरी है कि सोच समझ के आपको डिसीजन लेना हो।
हम्म। हाँ इस चीज़ का मौका मिल जाता है आपको, सोच समझ के डिसीजन लेने का मौका मिल जाता है।
बिल्कुल।
आप वो जो आप जल्दबाजी में, चाहे आक्रोश में हो, चाहे इमोशनली हो, जो आप कर देते हो, बोल देते हो, इस फेज में आपको टाइम मिल जाता है कि आप उसको आराम से सोच सको कि ये सही है वाकई में या गलत है।
हम्म। जी। तो सोच सके हाँ या गलत है।
मतलब इन चार पॉइंट्स को सुनने के बाद ये चीज़ क्लियर है कि सेपरेशन का फेज़ बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
आपको पहले तो ठंडा होने का टाइम मिल जाता है, दूसरा आपको खुद का पहचानने का दोबारा से मौका मिलता है कि आपको एक्चुअल में जो चाहिए था वो मिला या नहीं मिला, या वो मिल सकता है या परमानेंटली नहीं मिलेगा।
जी। नहीं बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तीसरा कम्युनिकेशन, जो गैप आ जाता है वो ठीक करने का टाइम मिलता है।
हम्म।
तो आप चलो मान लो कि आपने फाइनली फैसला ले लिया divorce का, सेपरेशन में ही आप ठंडे दिमाग से फ्यूचर का बात कर सकते हो प्रैक्टिकली, वरना अगर आप सामने खड़े रहोगे तो तो खिटपिट होती जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। बिल्कुल नहीं होता है।
और चौथी चीज़ जो ये आपने बताई है कि आप जो जल्दबाजी के डिसीजंस हैं वो अवॉइड कर सकते हो, तो ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म। बिल्कुल।
अगर आपने डिसीजन ले लिया है divorce का, वो जो सेपरेशन का टाइम है वो या तो रिकन्सिलिएशन में कन्वर्ट हो सकता है या तो आपको प्रैक्टिकल डिसीजन लेने में हेल्प कर सकता है। तो बहुत ज़रूरी है फेज़, तो इस इस फेज़ का आप पूरी पूरी तरीके से यूज़ करिएगा।
हम्म।
मालती जी, हमने बात करी कि केसेस राइज क्यों कर रहे हैं, फिर हमने बात करी कि अगर आपको divorce लेना है तो वो क्या चीज़ें हैं जो आपको खुद से पूछनी चाहिए या क्लियर करनी चाहिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर हमने तीसरी चीज़ बात करी सेपरेशन फेज़ की इम्पोर्टेंस की, कि वो एक्चुअल में इम्पोर्टेंट क्यों है।
हम्म।
कि अक्सर क्या होता है, लोग सेपरेशन फेज़ को बस ऐसे ही ले लेते हैं, बट वो एक्चुअल में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। इसका जो असर होता है ये निगेटिव पॉजिटिव दोनों होता है आपकी mental health पे।
हम्म। हम्म।
जो निगेटिव आपका जो इम्पैक्ट होता है वो कुछ समय के लिए होता हो सकता है छः महीने के लिए हुआ, एक साल के लिए हुआ, लेकिन वो फिर जब बाद में तो एक पॉजिटिव ही रिस्पांस देता है अगर आप उसको ठीक से टैकल कर लें।
हम्म। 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 हम्म।
कुछ महिलाओं से मेरी बात हुई थी जिनका divorce हुआ है, वो तो divorce से बहुत खुश हैं।
हम्म।
वो कह रहे हैं कि एक जो हम ज़िंदगी जी रहे थे, टेंशन वाली ज़िंदगी जी रहे थे, बोझिल ज़िंदगी जी रहे थे, उससे हम निकल के आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो पुरुषों के साथ भी होता है, वो भी खुश होते हैं, लेकिन महिलाओं से जो हमारी बात है वो भी खुश हैं।
हम्म। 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 हम्म।
कह रहे ज़रूरी नहीं है कि वो आर्थिक रूप से सक्षम है नहीं है, लेकिन उनका ये है कि वो तो एक वो है कि कैसे भी संभाल लेंगी वो आगे अपने को लाइफ फेस है।
हम्म। हम्म। वो तो फेज है, आप धीरे धीरे खड़े हो जाते हो वापस।
हाँ हाँ। अब ये है कि जो थोड़ा सा जो निगेटिव इफ़ेक्ट पड़ता है कुछ समय के लिए, जैसे डिप्रेशन में आ जाती हैं या वो बहुत अकेलापन का महसूस करती हैं, क्योंकि वो एक फेस होता है, फिर उसको निकलते निकलते थोड़ा समय लगता है, लेकिन जिन लोगों ने लिया है वो खुश हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। अकेलेपन का वो। हम्म। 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 हाँ, ये बात आप सही कह रहे हो। मेरी भी बातचीत हुई थी कुछ लोगों से जब मैं इस टॉपिक के लिए रिसर्च कर रहा था।
हम्म।
दुखी नहीं है वो।
हम्म।
ये अगर आपको लगता है, मैं आपको ये लगेगा कि ये पता नहीं क्या बात कर रहे हैं, बट यही स्टिग्मा है जो टूटा है, जो पहले से टूटा हुआ है, पर हम लोग रियलाइज नहीं कर रहे।
हम्म।
इस डिसीजन को लेने के बाद लोग खुश हो जाते हैं, खुश रहते हैं, क्योंकि क्या होता है कि आप बहुत स्ट्रेस से बाहर आते हो, आप आपकी mental health पे बहुत असर पड़ता है।
हम्म। हम्म।
पर जब आप निकलते हो बाहर तो वो स्ट्रेस लेवल जब ख़त्म होता है तो ऑटोमेटिकली आप और ज़्यादा अच्छे से जीवन जीते हो।
हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल।
यार ऐसा नहीं है कि एक ही के साथ रहो तभी खुश रहोगे, वही जीवन है।
हम्म।
आजकल बहुत सारे एवेन्यूज़ हैं, ज़िंदगी में एवेन्यूज़ हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आप जहाँ जिस इंसान के साथ दुखी हो उसी के साथ रहो।
यश हाँ, ये ज़रूरी भी नहीं है कि आप साथ रहो।
हम्म। हम्म।
अगर आप आप एक साथ नहीं रह सकते हो तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप एक साथ रह के अपनी ज़िंदगी को बदतर कर दो, है ना।
हम्म।
आप पढ़े लिखे हो, सब है, आप एक लाइफ अच्छी तरह से जी सकते हो।
हम्म।
तो आप लोग से बच्चों हम यही कहना चाहेंगे कि देखिए आप लोग पढ़े लिखे हो, आपने एक पूरा समाज देखा हुआ है, लेकिन अगर आपको लगता है कि तलाक में लेते समय या तलाक आप जो ले रहे हो उससे कुछ अच्छा आपके जीवन में आने वाला है या आप दोनों ही पहलू हैं, आप अच्छी तरह से आगे बढ़ सकते हो, तो आप लोग करो। हम ये भी ये नहीं कि आप उसी में जो लड़ाई झगड़ा बोझ अगर एक दूसरे के साथ आप नहीं रह पा रहे हो तो क्यों अपने जीवन को बर्बाद करने से अच्छा आप अपनी अपनी दिशा अलग अलग तरीके से जियो।
मालती जी, ये आपने बहुत सही मैसेज दिया है। ज़रूरी नहीं है कि आप उसी क्लॉस्ट्रोफोबिक रिलेशन में रहो। अगर नहीं तालमेल बैठ पा रहा है, अगर कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है, कंपैटिबिलिटी नहीं हो पा रही, तो ज़िंदगी बहुत लंबी है। ज़रूरी नहीं है कि किसी का साथ हो तभी खुश रहोगे। अगर साथ हो, नहीं रह पा रहे हो, अलग हो जाओ, दोनों के लिए अच्छा है और जीवन में आगे बढ़ो। सही कह रहा हूँ मालती जी, है ना?
बिल्कुल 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 बिल्कुल
आगे बढ़ना ज़रा नेसेसरी है, इवेंचुअली लाइफ में खुश रहना ज़रा ज़रूरी है।
बिल्कुल, है ना।
हाँ जी।
और दूसरा ये भी हम कहना चाहेंगे, देखिए इस वीडियो का हमारा मतलब नहीं है कि हम तलाक की तरफ जोर दे रहे हैं, है ना।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
किसी भी लाइफ में किसी भी जिसकी शादी हो चुकी है, एक फैमिली बन चुकी है, उनके लिए तलाक बहुत अच्छा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जहाँ पर बहुत ज़्यादा दिक्कतें आनी शुरू होती तो वहाँ पर ऐसी चीज़ें आती हैं, है ना।
हम्म। हाँ।
कोशिश तो यही रहेगी आप लोग मिलजुल के रहिए, एक दूसरे से समझाइए, कम्युनिकेशन जो गैप है उसको कम करिए, एक दूसरे को समझाने की कोशिश करिए कि ताकि ये नौबत ना आए, है ना।
सुलझाने की कोशिश करें। हम्म। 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 हम्म।
जब आई जाती है तो तो फिर आपकी दिशा अलग अलग है।
ना सही बात है। हम्म। नहीं सही बात है, कोई शादी इसलिए नहीं करता सोच के कि मुझे तलाक लेना होगा या मुझे तलाक लेना है, सब अच्छा सोच के ही करते हैं, बट नहीं हो पा रहा है तो ठीक है ना, बढ़ो आगे ज़िंदगी में, सीधी बात है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको ज़रूरी थोड़ी ना है कि बोझ लेकर के चलते रहो।
बिल्कुल।
तो इसी बात पे इस वीडियो को अब हम रोकेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। सेम ड्रिल है हमेशा की तरह। अपने सुझाव please send us your suggestions नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उस पर गौर करेंगे, बात करेंगे। और इस वीडियो को उन लोग तक पहुंचाइए जिनके दिमाग में अभी भी इस चीज़ का स्टिग्मा है, उन तक भी पहुंचाइए जो अभी कंफ्यूजन में है कि लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, लोग क्या कहेंगे, कैसे देखेंगे। ये वीडियो उन तक भी पहुंचाइए। आई होप थोड़ा स्टिग्मा हमने कम किया होगा। अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.